जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई यूट्यूब चैनल prediction राजा में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे West Indies women versus England women के बीच में खेला जाएगा चौथा टी ट्वेंटी आज का मुकाबला। इसको लेकर हम यहाँ पे शॉर्ट एनालिसिस करने वाले हैं। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, आपको चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। सीरीज को लेकर बात कर ले तो इंग्लैंड वुमेन ऑलरेडी सीरीज को विन कर चुकी है, तो ये बंचेज ऑफ चेंजेस कर सकती है। सेम मैं बोलूँगा वेस्ट इंडीज वुमेन में भी आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ पे हम लोगों ने तीन मैच अभी तक इस सीरीज को जो खेले हैं वहाँ पे हमारे तीनों के तीनों मैच में अच्छा रिजल्ट रहा है। एक बार आइए हम रिजल्ट को देख लेते हैं। तो तीसरा टी ट्वेंटी में ऐसा हुआ था, हमने चार कंटेस्ट खेले थे विजन इलेवन पे, वहाँ पे आप देखोगे चारों के चारों कंटेस्ट हमारा निकला हुआ था चौंतीस सौ निन्यानवे में दस हज़ार का। अगर हम बात करेंगे दूसरा टी ट्वेंटी आज मुकाबले को लेके तो वहाँ पे हमने पांच कंटेस्ट खेले थे, पांचों का पांचों हमारा विनिंग रहा था। पहला टी ट्वेंटी हमने विजन इलेवन पे नहीं खेला था, मतलब मैंने आपको जो टीम दिया था उससे मैं बाकी के एप्लीकेशन पे खेला था, विजन इलेवन पे मैं नहीं खेला था, तो यहाँ पे वो चीज़ मेंशन नहीं है। मुझे उम्मीद है कि आपका ये भी मैच बेहतर से ऊपर का जाएगा। अगर स्क्वाड को लेके बात कर ले तो मुझे लगता नहीं कोई बड़ा आपको यहाँ पे अनएक्सपेक्टेड जो है वो चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। वो आपको श्योर रहिए कि यहाँ पे आपको बंचेज ऑफ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, स्पेशली इंग्लैंड वुमेन की टीम में। हम यहाँ पर ये बात करेंगे कि दूसरा और तीसरा टी ट्वेंटी में दोनों टीम ने कैसे प्रदर्शन किया हुआ था। तो हमने दूसरा टी ट्वेंटी का जिक्र पहले भी किया हुआ है और पहला टी ट्वेंटी का तो मैंने ऑलरेडी जिक्र किया हुआ है। तो हम तीसरा टी ट्वेंटी को देख लेते हैं, यहाँ पे हम बारीकी से चीज़ों को समझते हैं। बात करेंगे इंग्लैंड वुमेन की तरफ से ओपन आई थी विनफील्ड हिल 24 की थी, Dunkley 44, Natalie Sciver 13, Heather Knight 43, Amy Jones 4 run, Davidson Richardson 11, M Boucher 7 और एक्लिस्टन यहाँ पे 2 की थी। बात करूँ यहाँ पे वेस्ट इंडीज वुमेन की तरफ से गेंदबाजी में मैथ्यूज चार ओवर उन्नीस रन एक विकेट, सी ए फ्रेजर दो ओवर तीस रन जीरो विकेट, के रामरक चार ओवर अड़तीस रन जीरो विकेट, ग्रीमंड चार ओवर उनतीस रन एक विकेट, एफी फ्लेचर चार ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट, ए एलिन दो ओवर बारह रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात करूं तो आपको मोस्ट ऑफ द चांस दिखेंगे यहाँ पे हेले मैथ्यूज, इसके अलावा आपको दिख जाएंगी एफी फ्लेचर और कभी कभार आपको जो है ग्रीमंड का भी एक आध ओवर डेथ में देखने को मिल सकता है। बल्लेबाजी में बात करूं तो वेस्ट इंडीज वुमेन की तरफ से मैथ्यूज थर्टी फाइव की थी, ए एलिन तीन रन, के नाइट बारह, Rashada Williams thirty eight run, Campbell zero run, T Holder इक्कीस रन, एफी फ्लेचर छः रन की थी। इसके अलावा गजनाबी तीन, सी ए फ्रेजर तीन और ग्रीमंड यहाँ पे एक रन की थी। गेंदबाजी में बात करूं तो यहाँ पे नटाली सीवियर तीन ओवर डाली थी, सत्ताईस run zero wicket, F Davis तीन ओवर अट्ठाईस रन एक विकेट, सी डीन चार ओवर एक मेडन उन्नीस रन चार विकेट, एक्लिस्टन चार ओवर अट्ठाईस रन दो विकेट, ग्लेन सिर्फ दो ओवर डाली थी, हैदर नाइट एक ओवर तीन run zero wicket, A Davidson Richardson तीन ओवर सत्रह रन एक विकेट। डेथ बॉलिंग को लेकर बात कर लूँ तो कंफर्म नहीं है, Ecclestone, C Dean, F Davis ये आपको दिखेंगी। इनके अलावा अगर कोई बेंच मतलब बड़े चेंजेस होते हैं तो मैं आपको वही बता दूंगा कि वहाँ पे कौन जो है डेथ में गेंदबाजी करने वाली है, तो वो आपको अगर जानना हो तो टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा।
अब दोस्तों अगर हम पिच को लेकर बात करेंगे तो आपको दिखेगा यहाँ पे बॉलिंग फ्रेंडली विकेट, जहाँ पे स्पिन आपको अच्छे खासे देर में दिखने वाले हैं। अब अगर बात करेंगे विकेट के पीछे तो चारों आपके लिए ठीक ठाक ऑप्शन बन जाएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको दो चीज़ ध्यान देकर चलना है। मैं रिकमेंड करूंगा एमी जोन्स या फिर विनफील्ड में से कोई एक। विनफील्ड के पास एजी है कि इनका बैटिंग आना ही है, ओपन करेंगी। एमी जोन्स के साथ ये है कि अगर इंग्लैंड वुमेन पहले बल्लेबाजी करती है तो एमी जोन्स आप ये सोच सकते हो कि इनको बल्लेबाजी करने के चांसेस सेवेंटी परसेंट के आसपास मिलेंगे। प्लस इंग्लैंड वुमेन अगर तीन स्पिनर के साथ जाती है, ग्लेन, फिर एक्लिस्टन, सीडीन और पार्ट टाइमर आपको दिखेंगे हैदर नाइट, तो वहां पे एमी जोन्स के पास स्टंपिंग करने के भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा। अगर आप जाओगे फॉर्म बेसिस पे तो रसादा विलियम्स एज ए बैट्समैन आप इनको लेके चल सकते हो। अगर वेस्ट इंडीज वुमेन का पहले बल्लेबाजी आता है तो आप लोग यहाँ पे के नाइट या फिर आर विलियम्स में से किसी एक को ट्राई करके चल सकते हो। मैं टॉस के अनुकूल अपना फाइनल टीम तैयार करूंगा। फिलहाल मैंने विकेट के पीछे एमी जोन्स को लिया हुआ है। बैटिंग की बात करूं, डेनियल वाइट खेलेंगी हमारी टीम में जरूर होंगी। मैंने यहाँ पे हैदर नाइट, डंकली इन दोनों को लिया हुआ है। तीसरा मैंने अभी के लिए कैंपबेल को लिया हुआ है, लेकिन अगर डेनियल वाइट खेलती है तो मैं उनको तरजीह जरूर दूंगा। बात करूं ऑलराउंडर से तो मैंने मैथ्यूज को लिया है, नटाली सीवियर को लिया हुआ है, सी डीन को लिया हुआ है। आप यहाँ पे ट्राई कर सकते हो ए डेविडसन रिचर्डसन को, आपके लिए तगड़ी पिक बन जाएंगी अगर इंग्लैंड वुमेन का पहले बल्लेबाजी आता है तो। बात करूं बॉलिंग में तो एक्लिस्टन को मैंने लिया हुआ है, फिर मैंने आफी फ्लेचर को लिया हुआ है। अगर ब्रंट एलबेल में से कोई भी खेलती है तो मैं जरूर बैक करूंगा। उसके अलावा मैंने यहाँ पे एस ग्लेन को लिया हुआ है। देन आफ्टर मैं अपने टीम में लेके जाऊंगा करिश्मा को। ये मुझे हमेशा से ऐसी प्लेयर लगती है जो आपको बंचेज में कभी भी विकेट दिलवा सकती हैं। इसके अलावा मिनी जी एल जी एल में आप लोग एस ग्रीमंड को जरूर ट्राई कीजिएगा अगर वेस्ट इंडीज वुमेन के पहले गेंदबाजी आए तो। ध्यान रखिएगा टॉस का आपको यहाँ पे अच्छे खासे यूज होते नजर आ जाएंगे। अब इसके अलावा क्या एफ कैंप को, आई यंग को टीम जो है वो मौका, आई योंग को मौका दे सकती है इंग्लैंड की टीम, ये भी देखने वाला बात यहाँ पे रहने वाला है। अब बात करूं फाइनल टीम प्रीव्यू को लेके तो मैंने विकेट के पीछे एमी जोन्स को लिया अभी के लिए। बैटिंग में कैंपबेल, नाइट, डंकली को, ऑलराउंडर से मैथ्यूज, नटाली सीवियर, सीडीन को, बॉलिंग में एफी फ्लेचर, एक्लिस्टन, एसग्लेन और के रामरक को मैंने जगह दिया हुआ है। बात करूं कैप्टन बीसी को लेके तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा इन पांच में से आप किसी भी दो को कैप्टन बीसी देके जा सकते हो। मैं भी आपको रिकमेंड करूंगा यहाँ पे कि अगर वेस्ट इंडीज वुमेन की पहले गेंदबाजी आए तो आप इस दोनों के साथ जा सकते हो। अगर इंग्लैंड वुमेन की पहले गेंदबाजी आए तो आप यहाँ पे इन तीन को कवर करके चल सकते हो, जहाँ पे डीन, एक्लिस्टन और सारा ग्लेन आपके लिए अच्छी खासी कैप्टन वीसी के पिक बन जाएंगी। अभी के लिए मैंने कैप्टन यहाँ पे एक्लिस्टन को सौंपा है, वीसी मैंने सी डीन को दिया हुआ है। लेकिन अगर आप इस सीरीज को फॉलो करोगे, चाहे आप ओडीआई वाले सेक्शन को फॉलो करो या फिर टी ट्वेंटी वाले सेक्शन को फॉलो करो, तो वहां पे आपको दिखेंगी सी डीन बहुत ज़्यादा कामयाब रही है, तो आप कैप्टन भी इनको दे के जा सकते हो। उम्मीद करता हूं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।